नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi भैया। शुरुआत 20 मई की। 20 मई के दिन सुबह से लेकर शाम तक आपका दिन कैसा बीतने वाला है, हर क्षेत्र में आपकी स्थिति और उपस्थिति कैसी रहने वाली है, आपका क्षेत्र आपके लिए कितना समर्पित और पदार्पित रहेगा, कितना समर्पित रहेगा, सकारात्मक नकारात्मक, ये जानकारी ग्रहों के आकलन से, ग्रहों के आंकड़े से आप सब तक ज्योतिषीगण पहुंचाने का प्रयास करते हैं। अंततोगत्वा फलता आपका भाग्य है, लेकिन लगभग 60-70% तक हम आपको पहुंचा देते हैं, जिससे आप एक पूर्वानुमान लगाकर अपने जीवन को और परिष्कृत कर सकते हैं। लॉकडाउन 4 चल रहा है, घरों में ही रहने की कवायद की जा रही है। लोग जो मजदूर वर्ग है किसी तरह से एन के प्रकारेण अपने अपने गांव, अपने अपने स्थान को बहुत दिनों से चल रहा है, अपने भाग्य के अनुसार भोग रहा है। हम सब पुण्य अर्जित करने के लिए जितना हो सके उनके समीप जाएं और एक उत्तम और उचित दूरी बनाकर उनकी मदद करने की कोशिश करें। यह हम सबको प्रयास करना चाहिए। आप लोगों का एस्ट्रो फ्रेंड होने के नाते हम भी आप लोगों से अपील करते हैं, हम भी जितना संभव हो सकता है करते रहते हैं, करेंगे भी, और आप सबसे भी अनुरोध करते हैं जरूर करिए। मानवता सबसे बड़ा धर्म है, सबसे बड़ी सेवा है। ईश्वर को खुश करने का, भगवान को खुश करने का एक माध्यम भी है। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की। ज्येष्ठ माह कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि, चंद्रमा आज मेष राशि में, नक्षत्र पूरे दिन अश्विनी रहेगा, योग सौभाग्य, तदनुसार दिनांक 20 मई दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल दोपहर 12 से लेकर 1:30 बजे तक और गुलिक काल सुबह 10:30 से लेकर 12 बजे तक। गुलिक काल अच्छा समय और राहु काल अशुभ समय होता है। शुरुआत करते हैं आज के भविष्य वाणी की, आइए जानते हैं। सबसे पहले मेष राशि, दिनांक 20 मई दिन बुधवार, मेष राशि। आज मन बहुत प्रसन्न रहेगा, कोई बहुत बड़ा बहुप्रतीक्षित कार्य आपका संपन्न होगा। आपके अंदर की शक्ति और ऊर्जा आज संचारित होगी। मानसिक प्रसन्नता रहेगी, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। आज का दिन व्यापार के लिए उत्तम है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र के लिए समय बहुत अनुकूल रहेगा, हर प्रकार की चिंता दोष दूर हो जाएंगे। दाम्पत्य जीवन के लिए समय थोड़ा सा प्रतिकूल जा रहा है। पति पत्नी के बीच किसी तरह के नोक झोंक को आज कोई और हवा दे देगा, सावधान रहिएगा। लव लाइफ थोड़ा सा बैलेंस रहेगा आज।
आपकी बात वहाँ तक पहुँचेगी और उनकी बात आप तक आएगी। सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। स्वास्थ्य के लिए थोड़ा सावधान रहने की आवश्यकता है। आंखों की तकलीफ और दांत की समस्या आज उलझन बढ़ा सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज? किसी ज़रूरतमंद को कुछ रोटी आदि खिला दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? बहुत ज़्यादा खुद को एक्सपोज नहीं करना है। शुभ रंग ब्राउन, भाग्य प्रतिशत 59। वृषभ राशि, शांति मिलेगी, प्रसन्नता रहेगी, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, किसी तरह की मुश्किल नहीं आएगी, पढ़ाई अच्छी करेंगे। व्यापार में समस्याओं का समाधान निकलेगा, बिजनेस बहुत अच्छा चलेगा, व्यापारिक नुकसान से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए थोड़ी सी अनुकूलता, थोड़ी प्रतिकूलता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर में नुकसान उठा सकते हैं। आज सरकारी क्षेत्र वालों के लिए समय बहुत अनुकूल रहेगा। सरकारी क्षेत्र में कोई बड़ी समस्या का समाधान निकल आएगा। दाम्पत्य जीवन में उठापटक के बाद दोपहर तीन बजे के बाद शांति रहेगी। दाम्पत्य जीवन में सब कुछ बहुत सहज भाव से आज चलता रहेगा। आज लव लाइफ थोड़ा प्रभावित होगा। लव लाइफ की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, यहाँ पर आपको संभालना पड़ेगा। स्वास्थ्य अच्छा है, स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल चिंता मत करिएगा। स्वास्थ्य का मामला हर तरह से सकारात्मक रहेगा। दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ, स्वास्थ्य और उपाय अब बता देते हैं। वृषभ राशि वालों को 20 मई के दिन उपाय क्या करना है? दाहिने हाथ में थोड़ा सा कुछ खाने की वस्तु लेकर चींटियों आदि के लिए किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? वृषभ वालों को किसी को सलाह नहीं देना है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत 63। मिथुन राशि, दिनांक 20 मई, दिन बुधवार। पढ़ाई के मामले में आज समय बहुत अनुकूल रहेगा। शिक्षा बहुत बैलेंस चलेगा। शिक्षा का क्षेत्र आज आपके लिए सकारात्मक है। दाम्पत्य जीवन के बारे में बताएंगे, पहले हम बता देते हैं व्यापार। बिजनेस के लिए आज रिस्क लेना भारी पड़ेगा। व्यापार में कुछ न कुछ दिक्कत परेशानी आ सकती है। व्यापार में आज बहुत विस्तार नहीं देना है। प्राइवेट सेक्टर के लिए सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। आज नौकरी में प्रमोशन, बॉस के साथ सामंजस्य, लव लाइफ में भी बताऊंगा मैं, पहले सरकारी बता देता हूं। मिथुन राशि वालों को गवर्नमेंट सेक्टर में आज नए चैलेंजेस मिल सकते हैं। आपके साथ काम करने वाला कोई न कोई आपके लिए आज कष्ट पैदा करेगा। आपको बहुत सावधान और सतर्क रहना है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन में उठापटक रहेगा। पति पत्नी के बीच दुराव पैदा हो सकता है। स्वास्थ्य में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। हेल्थ वाइज सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। दवाओं का असर होने लगेगा, ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल आ जाएगा, लेकिन लव लाइफ थोड़ा सा प्रभावित हो रहा है।
उठापटक बना रहेगा। आज बहुत सावधानी के साथ अपने आप को आगे लेकर के जाएं। स्वास्थ्य के बाद अब प्रयोग हम बता देते हैं। मिथुन राशि वालों को आज जरूरतमंदों को कुछ चावल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, बहुत लेजी नहीं रहना है, बहुत सुस्त नहीं रहना है। शुभ रंग बैंगनी, भाग्य प्रतिशत 53। कर्क राशि, दिनांक 20 मई, दिन बुधवार। बहुत मंगलकारी फीलिंग्स आएंगी। आज खुद को बहुत स्ट्रांग मजबूत महसूस करेंगे। पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी। शिक्षा के लिए तनाव खत्म हो रहा है। शिक्षा का क्षेत्र आपका बहुत सकारात्मक रहेगा। व्यापार अच्छा चलेगा। व्यापार में रुके धन की प्राप्ति होगी। बिजनेस में आज बड़ा रिस्क ले सकते हैं। किसी दोस्त से सलाह मदद जरूर ले लीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर के लिए वाहन का सुख है, बॉस प्रसन्न रहेंगे। सरकारी क्षेत्र में उठापटक रहेगा, बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। सरकारी क्षेत्र वालों को सावधानी के साथ कदम बढ़ाना है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, मामला सेट रहेगा। आज संतान का सुख मिलेगा, लाभ के अवसर बनेंगे। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी सी दिक्कत बढ़ सकती है। स्वास्थ्य को लेकर के सतर्क और सावधान रहें। स्वास्थ्य पर बहुत ज़्यादा आज लोड न पड़े। काम को बहुत बैलेंस बना करके आराम के साथ करिएगा। प्रयोग क्या करना है, आज के दिन को बेहतर करने के लिए माँ दुर्गा का ध्यान कर लीजिएगा हमारे साथ। ओम दुम दुर्गायै नमः, ओम दुम दुर्गायै नमः। क्या नहीं करना है, दूसरे के काम में टांग नहीं अड़ाना है आज। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत 66। सिंह राशि, 20 मई बुधवार, दिन अच्छा है, प्रसन्नतादायक है, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। हर प्रकार से हर लिहाज से उन्नति होने जा रही है। आपके लिए बहुत कुछ सकारात्मक होगा। लाभ के अवसर बनेंगे, परेशानियों का अंत होगा, बड़ी समस्याओं से बाहर निकलेंगे। कुछ स्थिति आपके लिए पक्ष में रहेगी। व्यापार नुकसान देगा, प्राइवेट सेक्टर में प्रमोशन है, सरकारी क्षेत्र में प्रेशर है। दाम्पत्य जीवन में सकारात्मक ऊर्जा रहेगी, लाभ के अवसर रहेंगे, किसी तरह की चिंता परेशानी नहीं रहेगी। दाम्पत्य जीवन कहीं कोई दुराव होगा तो वो दूर हो जाएगा। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल है। लव लाइफ में आज सोच समझ करके वाणी का इस्तेमाल करिएगा, बोलिएगा। स्वास्थ्य का मसला, घुटने की तकलीफ, पेट और लीवर को लेकर के आज आपको चिंतित करेगा। प्रयोग के तौर पर अपना कंठ स्पर्श करके अपने पिता का नाम ले लीजिएगा। क्या नहीं करना है, आज किसी भी कीमत पर ज़्यादा दूसरे के काम में दखलंदाजी नहीं करनी। आसमानी रंग शुभ है, सत्तावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है।
बात कर लेते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि 20 मई दिन बुधवार। शिक्षा के क्षेत्र में आज आपके लिए नए अवसरों की प्राप्ति होगी। आज कोई नया अवसर आपको प्राप्त होगा। व्यापार बेहतर रहेगा। बिजनेस में धन का लाभ दिखाई देता है। चिंताओं से बाहर निकलेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में किसी न किसी रूप में कुछ ऐसी स्थिति भी आ सकती है जो आपको ज़्यादा उलझाए। सरकारी क्षेत्र के लिए धन और वैभव की प्राप्ति होगी। सरकारी क्षेत्र में कुछ विशेष लाभ के अवसर बनेंगे। सरकारी क्षेत्र में आपका प्रभाव दबदबा बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन में उलझन बढ़ सकती है। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच तनाव की कोई न कोई घटना आज सामने आएगी। लव लाइफ बेहतर परफॉर्मेंस और आज नया निर्णय आप दोनों का स्वागत करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में स्किन और बुखार की समस्या परेशान कर सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज भगवान श्री गणेश का ध्यान करके किसी जरूरतमंद को चने की दाल का दान करिएगा। क्या नहीं करना है? आज उधार देने से बचना होगा। बादामी रंग शुभ है, पचास प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला राशि, रुके कार्य बन जाएंगे, परेशानियों का अंत होगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, पढ़ाई में मन लगेगा। व्यापार के लिए बहुत सकारात्मक स्थितियां आ रही हैं। बिजनेस में कुछ न कुछ बेहतर होगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर बनेंगे। व्यापार में परेशानियों का अंत रहेगा। व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर स्वतः बन रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ मुश्किलें आप पर उलझा सकती हैं आपको। इसको लेकर के आप बहुत समस्याओं में आ सकते हैं। बहुत विचार करके आप प्राइवेट सेक्टर में फैसला लीजिएगा। आज सरकारी क्षेत्र के लिए वाहन का सुख मिलेगा, मकान का सुख मिलेगा। आज धन की स्थिति अच्छी है। दाम्पत्य जीवन में कुछ उलझन आज बच्चों की तरफ से बढ़ेगा। दाम्पत्य जीवन को बहुत सहज भाव से लेने की आवश्यकता है। लव लाइफ के लिए समय अनुकूलता लेकर के आया है। लव लाइफ में चिंता बिल्कुल ना करिएगा, सब कुछ बहुत सकारात्मक होगा। स्वास्थ्य का मसला आज आंखों की समस्या से शुरू होकर के दांत की समस्या तक आएगा, लेकिन कुछ मेजर ऐसा नहीं है जिसको लेकर के आपको चिंतित होने की आवश्यकता है। हाँ, दस साल से छोटे बच्चों को आज थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयर की आवश्यकता है। उपाय क्या करना चाहिए भैया? आज किसी पौधे में जल दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज ज़्यादा बड़बोलापन मत दिखाइएगा किसी को। शुभ रंग हरा, भाग्य प्रतिशत अड़सठ। वृश्चिक राशि, समय अनुकूलता का पर्याय बनेगा। किसी तरह की चिंता, कोई दोष, कोई दुराव, कोई परेशानी नहीं है।
लाभ के बड़े अवसर बनेंगे आज। सब कुछ बहुत सकारात्मक होगा। आज आपके लिए समय अनुकूलता लेकर के आया है। पढ़ाई का मसला बहुत अच्छा चलेगा। व्यापार में दिक्कत आ सकती है, पैसा कहीं फंस सकता है, लेकिन प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए वाहन के सुख के साथ साथ जोश और होश के साथ बॉस का दिल जीतने का समय आ गया है। लव लाइफ बताऊंगा मैं, पहले सरकारी क्षेत्र की चर्चा करते हैं। आज वृश्चिक राशि वालों के लिए 20 मई सरकारी क्षेत्र में बड़े अवसर की प्राप्ति बड़े साहब की कृपा से मिल जाएगी। आज आपका पीआर बहुत, पर्सनल रिलेशनशिप बहुत स्ट्रांग रहेगा। दाम्पत्य जीवन में दिक्कत आ सकती है, पति पत्नी के बीच क्रोध में कुछ बहस हो सकता है, लेकिन लव लाइफ बैलेंस बना हुआ है, परेशानियों का अंत रहेगा। और सच में जो वक्त आप ये जाने दे रहे हैं ना, ये ऐतिहासिक है। बस आत्मनियंत्रण रखिएगा और अंदर से प्रसन्न रहिएगा। सुन रहे हैं? जी हाँ, प्रसन्न रहिएगा अंदर से। स्वास्थ्य का मसला आज घुटने की तकलीफ, पेट की समस्या का द्योतक बन सकता है। प्रयोग क्या करना चाहिए आज आपको? माँ दुर्गा का ध्यान करिएगा और एक घी का दिया, सरसों के तेल का दिया, तिल के तेल का दिया, कोई भी दिया माँ के सामने जला दीजिएगा। क्या नहीं करना है? ब्लैक कलर नहीं पहनना है। ऑरेंज कलर शुभ है। 55% का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, दिनांक 20 मई, दिन बुधवार। पढ़ाई खूब अच्छी करेंगे आज, ग्रुप स्टडी कर सकते हैं। आज दोस्तों का सानिध्य मिलेगा, किसी बड़े विवाद से बाहर निकलेंगे। आज का दिन व्यापारिक दृष्टिकोण से बड़े अवसर लेकर आया है। पार्टनरशिप टिक जाएगी। प्राइवेट सेक्टर में तनाव हो सकता है। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज बहुत मजबूत रहना है मानसिक रूप से। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए समय शांत रहने का है, झुक के रहने का है, दब के रहने का है। मैरिड लाइफ अच्छी रहेगी, चिंता तनाव दूर होगा, बच्चों के ऊपर गर्व होगा। लव लाइफ थोड़ा सा टफ है, दोपहर के बाद बातचीत कम करें तो बेहतर है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन घुटने की तकलीफ और हार्ट की प्रॉब्लम लेकर आया है। प्रयोग के तौर पर हल्दी का टीका नाभि पर लगा लें। क्या नहीं करना है आज? सलाह मत दीजिएगा किसी को। पीला रंग शुभ है, इक्यावन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मकर राशि, 20 मई, दिन बुधवार। पढ़ाई का अवसर आज बेहतर यूज करेंगे। पढ़ाई के मामले में आज सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। शिक्षा के मामले में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। शिक्षा का क्षेत्र आपका बहुत सकारात्मक है। शिक्षा के लिए बेहतरीन अनुकूलता रहेगी। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। व्यापारिक दृष्टिकोण से लाभ के अवसर बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर के लिए सब कुछ सामान्य रहेगा। मुश्किल सरकारी क्षेत्र में आएगी, जवाब देना भारी पड़ेगा, बॉस के साथ विवाद होगा। दाम्पत्य जीवन बेहतर है, दाम्पत्य जीवन में परेशानियों का अंत हो जाएगा। पति पत्नी के बीच मुश्किलें खत्म हो रही हैं। लव लाइफ बेहतर परफॉर्मेंस रहेगा। आज कोई समस्या का समाधान स्वतः निकल आएगा।
किसी बड़ी दुविधा से बाहर निकलेंगे। आप पर किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। आपका सानिध्य बहुत सकारात्मक रहेगा। मकर राशि, प्रयोग क्या करना चाहिए? स्वास्थ्य ध्यान दीजिएगा। प्रयोग के तौर पर आंख बंद करके ओम गं गणपतये नमः, भगवान श्री गणेश का ध्यान आपके चित्त में होना चाहिए। वह शक्ति आप महसूस करें। बस इतना सा। क्या नहीं करना है आज? ज़्यादा उलझन नहीं पालना है। सफ़ेद रंग की शुभता है। साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, थोड़ी सी उलझन किसी अन्य कारणों से आ सकती है। मानसिक परेशानी रहेगी, सावधानी बरतने की आवश्यकता है। आज धन के लिए चिंतित रहेंगे, शिक्षा में दुराव आएगा। व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में दिक्कत दूर हो रही है। व्यापारिक दृष्टिकोण से आज कुछ नुकसान उठा सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की तनाव की स्थिति नहीं है। दाम्पत्य जीवन बताएंगे हम। गवर्नमेंट सेक्टर के लिए सब कुछ बहुत सामान्य रहेगा। सरकारी क्षेत्र में कुछ मुश्किलें आ सकती हैं। सरकारी क्षेत्र वालों को बहुत सावधानी के साथ अपने कदम बढ़ाने होंगे। दाम्पत्य जीवन आपके लिए बहुत सकारात्मक है। आज एक दूसरे के प्रति रिश्ते में मधुरता रहेगी, विवादों से बाहर निकल आएंगे। लव लाइफ बेहतर परफॉर्मेंस, सब कुछ बहुत सकारात्मक है। आपने जो सहा है उसका रिजल्ट आज दिखेगा। लव लाइफ के लिए बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। कुछ चिंता अचानक से बढ़ सकती है। स्वास्थ्य, आंखों की तकलीफ और माइग्रेन की समस्या आज है। प्रयोग के तौर पर आज एक चुटकी काले तिल किसी पौधे के नीचे डाल दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? दूसरों को अपने राज नहीं बताने हैं। शुभ रंग नीला, भाग्य प्रतिशत 64। मीन राशि, दिनांक 20 मई, दिन बुधवार। पढ़ाई कर सकते हैं, मन नहीं लगेगा। कुछ अपने व्यक्तिगत मसले आज बाहर आ सकते हैं। व्यापार अच्छा है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। हाँ, प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ मुश्किल आ सकती है। ज़्यादा वर्कलोड आपके लिए झुंझलाहट का कारण बनेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आज बहुत स्मूथ समय रहेगा, पैसे का फायदा हो रहा है। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के बीच किसी अन्य के प्रवेश के कारण कुछ विशेष इशू आ सकता है। लव लाइफ थोड़ा सा सावधानी से रहने की आवश्यकता है। ज़्यादा दूसरों को अपने विषय में ना बताएं तो बेहतर है।
स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन गले में समस्या और आंखों की तकलीफ एक साथ लेकर के आएगा। प्रयोग क्या करना चाहिए? आज के दिन को बेहतर करना है तो किसी ज़रूरतमंद को जल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है? आज दूसरों को किसी भी कीमत पर कम नहीं आंकना है। ध्यान दीजिएगा, कम नहीं आंकना है। शुभ रंग स्लेटी, भाग्य प्रतिशत पचास, फिफ्टी। तो मित्रों, गाजियाबाद का अपॉइंटमेंट आरंभ हो चुका है। मैं आप लोग को बताऊं, सोशल डिस्टेंसिंग का पूर्णतया पालन करते हुए आप गाजियाबाद में मिलने का समय सुनिश्चित कर सकते हैं, ले सकते हैं। हम आपका स्वागत करेंगे। अगर आप गाजियाबाद में मिलना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं। बाकी घर बैठे जानने की सुविधा एज it is चलती जा रही है। आप घर बैठ करके भी अपने विषय में जान सकते हैं। घर पर एक कुंडली के बारे में जानने के लिए अब आपको पैंतीस सौ रुपये देने पड़ेंगे। चलते हैं आज के भाग्याक्षर की तरफ। मेष शाक्षर, वृषभ स, मिथुन छोटा अ अक्षर, कर्क बा, सिंह छोटा उ अक्षर, कन्या भा, तुला ढ अक्षर, वृश्चिक जा, धनु च अक्षर, मकर ता, कुंभ रा अक्षर, मीन ला। यही आपका अपना भाग्याक्षर है। नोट करें, लिखें और अपने पास रख लें। छोटा सा है, लेकिन जब इसका लाभ देखेंगे तो विलक्षण आपको मिलेगा। चलते चलते आज की सक्सेस की उल्टे हाथ की छोटी उंगली पर सरसों का तेल लगाना है। इन दिस उल्टे हाथ की छोटी उंगली पर सरसों का तेल लगाकर नाभि पे स्पर्श कर लीजिए, अंदर से, कपड़े के अंदर से। स्किन टू स्किन का टच होना चाहिए। शुरुआत करिए और लाभ लास्ट तक देखिएगा। चले, हो गया समय अब तो आपसे विदा लेने का। खूब खुश रहिएगा। एक बहुत बड़ी दवा है अंदर से प्रसन्न रहना। मुझे पता है हर किसी के जीवन में समस्याएं खूब होती हैं, मेरे भी कभी-कभी चेहरे पे दिखता है, लेकिन सतत अभ्यास करने से हम अंदर से प्रसन्न रह सकते हैं और वहीं से हम अपनी जीत सुनिश्चित कर सकते हैं। तो खूब प्रसन्न रहें, कोरोना से लड़ें, घरों में रहें, सुरक्षित रहें, अपने अपनों का ख्याल रखें और हमें प्यार करते रहें। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।